हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 8 मार्च से 14 मार्च तक की weekly most important most important current affairs most important current affairs जो आपके हर एक exams के लिए यूजफुल होंगी। जी हाँ दोस्तों, मेरे वीडियो की, इस करंट अफेयर वीडियो की खासियत ये है कि मैं करंट अफेयर के क्वेश्चंस के साथ साथ स्टैटिक स्टैटिक जीके के भी रिलेटेड क्वेश्चन को डिस्कस करता चलूँगा। जी हाँ दोस्तों, तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप वहाँ पर चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं। क्लियर दोस्तों? और इससे पहले एक मार्च से लेकर सात मार्च तक की वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी गई है, जिसको जाके आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी है। चलिए दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्या कहता है पहला क्वेश्चन कि दूरसंचार विभाग निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं डीएन पटेल। डीएन पटेल जी को telecom dispute settlement and appellate tribunal के लिए अध्यक्ष नया चेयरमैन बनाया गया है। अगर बात करें इसकी तो इसकी स्थापना कब हुई? 2000 में। 2000 में इसकी स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। न्यू दिल्ली में। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? किस राज्य सरकार ने अम्मा और वाहिनी योजना को शुरू किया है? किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया है सिक्किम ने। ये शुरू किया है सिक्किम ने। क्लियर दोस्तों, ये शुरू किया है सिक्किम ने। अगर सिक्किम की बात करें तो सिक्किम की राजधानी है, सिक्किम की राजधानी है गैंगटोक। सिक्किम की राजधानी है गैंगटोक। यहाँ के जो सीएम हैं वो हैं प्रेम सिंह, प्रेम सिंह तमांग। प्रेम सिंह तमांग यहाँ के सीएम हैं। सिक्किम में एक मोस्ट इम्पोर्टेंट पास है या दर्रा है, नाथुला, नाथुला पास। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पास है सिक्किम का, जो इंडिया के ट्रेड्स को चाइना के ट्रेड से जोड़ता है, जो इंडिया के ट्रेड से, इंडिया के ट्रेड्स को चाइना से लिंक करता है। यही एक पास है इंडिया का। कहाँ पे है ये पास? सिक्किम में, नाथुला पास।
क्लियर दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जन औषधि दिवस 2022 कब मनाया गया? जन औषधि दिवस 2022 कब मनाया गया? तो ये मनाया गया 7 मार्च को। 7 मार्च को जन औषधि दिवस, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना या जन औषधि दिवस ये मनाया गया 7 मार्च को। जी हाँ, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। और इस साल की जो थीम है, थीम की अगर हम बात करें तो थीम है जन औषधि, जन औषधि जन उपयोगी, जन औषधि जन उपयोगी इस साल की जन औषधि दिवस 2022 की थीम थी। तो दोस्तों याद रखना, जन औषधि दिवस कब मनाया गया? 7 मार्च को। जी हाँ दोस्तों, किसी ना किसी exams में एक डे या दिवस के बारे में पूछ लिया जाता है, या तो उसकी थीम पूछ ली जाती है या उसका डे पूछ लिया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 6 मार्च 2022 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो दोस्तों ये मनाया है 53, तिरपनवा, तिरपनवा अपना स्थापना दिवस मनाया है सीआईएसएफ ने, सीआईएसएफ ने। जी हाँ दोस्तों, कई बार सीआईएसएफ का मोटो पूछा गया है, संरक्षण एवं सुरक्षा। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये कई बार इसका मोटो पूछा गया है पेपरों में, सुरक्षा एवं संरक्षण या संरक्षण एवं सुरक्षा, प्रोटेक्शन एंड सिक्योरिटी। अगर बात करें सीआईएसएफ की, तो सीआईएसएफ की स्थापना हुई थी 10 मार्च, 10 मार्च 1969 में, 10 मार्च 1969 में। और बात करें हेडक्वार्टर की, तो इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में। क्लियर दोस्तों। और इनके स्थापना दिवस पर जो चीफ गेस्ट थे वो थे Amit Shah, Amit Shah, current home minister, home minister. Clear दोस्तों, आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस राज्य सरकार ने युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए नान मधुबलन नामक योजना शुरुआत की है? Which state government has launch a scheme name Naan Mudhalvan to skill the youth. तो ये स्कीम की है किसने? तमिलनाडु सरकार ने, तमिलनाडु ने। अगर बात करें तमिलनाडु की तो यहाँ एक फेमस टेम्पल है जो कई बार पेपरों में पूछा गया है, क्या नाम है उसका? Meenakshi, Meenakshi temple, Meenakshi temple, Meenakshi temple. यहाँ के सीएम की बात करें, करंट जो सीएम है वो कौन है? M K Stalin, M K Stalin यहाँ के current सीएम हैं। बात करें तमिलनाडु की तो तमिलनाडु में और क्या है, तमिलनाडु से हम याद रख सकते हैं Indira, Indira Gandhi national park, Indira Gandhi national park भी यहीं पे है, इंदिरा गांधी नेशनल पार्क भी यहीं पे है। और बात कर लेते हैं तमिलनाडु की, तमिलनाडु में टोटल कुल 39 लोकसभा सीट हैं और 18 राज्यसभा सीट हैं, 18 राज्यसभा सीट हैं। क्लियर दोस्तों, ये तो स्टैटिक जीके से रिलेटेड क्वेश्चन थे और जो current affairs से रिलेटेड है वो क्या है, नन मुदवलन, नॉन मुदवलन प्रोग्राम या स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च की है। नेक्स्ट बात करते हैं, मरणोपरांत नारी शक्ति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, तो किया गया है इल्हा लोध जी को। जी हाँ, इल्हा लोध जी को। जी हाँ, इंटरनेशनल वुमेन्स डे पर, इंटरनेशनल वुमेन्स डे पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने, राष्ट्रपति रामनाथ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने 2020 एंड 2021 की, 21 की नारी शक्ति सम्मान पुरस्कार, नारी शक्ति पुरस्कार 2020 और 21 की टोटल 29 महिलाओं को, महिलाओं को पुरस्कृत किया है, जिसमें से मरणोपरांत इला लोध जी को दिया गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल फोन मेला मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ है? Where is the world largest mobile phone fair Mobile World Congress held? तो ये हुआ है बार्सिलोना स्पेन में, बार्सिलोना स्पेन में।
क्लियर। स्पेन की बात करें तो स्पेन की करेंसी है, करेंसी इंपॉर्टेंट है, करेंसी क्या हो सकती है इसकी, करेंसी क्या है इसकी, यूरो। करेंसी क्या है इसकी, यूरो। ये याद रखने वाली बात है स्टैटिक जीके के पर्पज से कि स्पेन की करेंसी क्या है, यूरो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, स्लिनेक्स नौसेना अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच में किया गया है? किस देश के बीच में किया गया है? The naval exercise SLINEX was organised between India and which country? तो ये किया गया है श्रीलंका। भारत और श्रीलंका के बीच में नवल एक्सरसाइज की गई है। और ये एक्सरसाइज का और ये एक्सरसाइज का नौवां संस्करण था, ये नौवां संस्करण था और ये सेवेंथ एंड एट्थ मार्च को हुई है, सेवेंथ और एट्थ मार्च को हुई है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 की थीम क्या थी? तो ये थी gender equality today for a sustainable tomorrow. Clear दोस्तों। और बात कर लेते हैं, international women's day first time मनाया गया था, फर्स्ट टाइम ये मनाया गया था 1975 में। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, थीम भी इंपॉर्टेंट हो सकती है इंटरनेशनल वुमेन्स डे की। कब मनाया जाता है ये? ये सेलिब्रेट किया जाता है एवरी एट्थ मार्च को। एट्थ मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था, फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था 1975 में। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट, भारत की तेईसवीं तेईसवीं महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? Who has become the India's twenty third female chess grand master? तो ये बनी हैं प्रियंका नुटक्की, प्रियंका नुटक्की। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत दाने पेंशन अभियान की शुरुआत किसने की है? तो ये शुरुआत की है भूपेंद्र यादव जी ने। भूपेंद्र यादव ये करंट के केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं, श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन कहाँ किया गया है?
तो ये किया गया है नैरोबी केन्या में, नैरोबी केन्या में किया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं, महिलाओं के लिए सामर्थ्य नाम से एक विशेष उद्यमित प्रोत्साहन अभियान को शुरू किसने किया है? तो ये शुरू किया है नारायण राणे जी ने, नारायण राणे एक current एमएसएमई मिनिस्टर हैं, current एमएसएमई मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, स्टडी इन इंडिया सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? Where has the study in India conference 2022 been inaugurated? तो ये कहाँ किया गया है? ढाका बांग्लादेश में, ढाका बांग्लादेश में। बांग्लादेश से दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप जो कई बार पूछा जा चुका है छोटे-छोटे पेपरों में कि बांग्लादेश के लिए बांग्लादेश में गंगा नदी को क्या कहा जाता है? तो बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा कहा जाता है, पद्मा रिवर कहा जाता है गंगा नदी को बांग्लादेश में। जी हाँ, बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। नेक्स्ट बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय साहसी महिला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है रिजवाना हसन को, रिजवाना हसन को 2022 साहसी महिला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, धूम्रपान निषेध दिवस 2022 की थीम क्या थी? तो ये थीम क्या थी? धूम्रपान छोड़ने, धूम्रपान छोड़ने के लिए तनावपूर्ण होने की जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, बात करें no smoking day, no smoking day 2022 मनाया गया नाइन्थ ऑफ मार्च को, नाइन्थ ऑफ मार्च को, नाइन्थ ऑफ मार्च को ये मनाया गया है। और बात करें नो स्मोकिंग डे, ये मार्च के, ये मार्च के हर साल मार्च के सेकंड वेडनेसडे को, सेकंड वेडनेसडे को मनाया जाता है। क्लियर। और बात करें फर्स्ट टाइम ये कब मनाया गया, ये फर्स्ट टाइम मनाया गया 1984 में, 1984 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, लड़कियों के पालन पोषण और शिक्षा में सहायता के लिए कौशल्या मातृत्व योजना को कहाँ की सरकार ने शुरू की है? तो ये शुरू किया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। अगर बात करें छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की, तो current सीएम कौन है? current सीएम है यहाँ के भूपेश भूपेश बघेल। भूपेश बघेल यहाँ के करंट सीएम हैं। और बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ के बारे में। अगर छत्तीसगढ़ के बारे में बात करें तो यहाँ याद रखना है क्या, स्वामी, स्वामी विवेका, विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल, इंटरनेशनल एयरपोर्ट यही है। और ये है कहाँ? रायपुर में, रायपुर जो छत्तीसगढ़ की कैपिटल है, जो छत्तीसगढ़ की कैपिटल है। और यहाँ पे एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम भी है जो क्या नाम है, शहीद, शहीद वीर, शहीद वीर नारायण, नह, शहीद Veer Narayan Singh international cricket stadium, international cricket stadium भी यही है। और क्या छत्तीसगढ़ पे एक इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क भी याद रख सकते हैं, गुरु, गुरु घासीदास, गुरु घासीदास नेशनल पार्क भी याद रख सकते हैं छत्तीसगढ़ से। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दुनिया के सबसे बड़े global centre for traditional medicine की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो ये की जाएगी जामनगर गुजरात में, जामनगर गुजरात में। बात करें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की, तो ये, अ, बना था 1948 में, 1948 में। और हर ईयर, हर ईयर सेवन अप्रैल, सेवेंथ और अप्रैल को world, world, world health day, world health day भी ऑब्जर्व किया जाता है हर 7 अप्रैल को, हर 7 अप्रैल को। बात करें इसकी हेडक्वार्टर की, डब्ल्यू एच ओ की हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है जिनेवा में। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? जिनेवा स्विट्जरलैंड, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, वर्ल्ड किडनी डे 2022 कब मनाया गया? तो दोस्तों मनाया गया 10 मार्च को। वर्ल्ड किडनी डे मनाया गया 10 मार्च को। और इस साल की थीम क्या थी? इस साल की अगर बात करें थीम क्या थी, तो थीम क्या थी? Kidney, kidney health for all, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Kidney health for all. World kidney day कब मनाया गया? 10 मार्च को। थीम क्या थी? Kidney health for all. Next बात कर लेते हैं, महिला उद्यमी को सहायता प्रदान करने के लिए मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम, मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम योजना को शुरू किसने किया है? शुरू किसने किया है? तो ये शुरू किया है मनोहर लाल खट्टर ने। ये करंट हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, टीकाकरण अभियान मिशन इंद्रधनुष के तहत संपूर्ण टीकाकरण का लक्ष्य हासिल करने में भारत का कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? तो ये रहा उड़ीसा, ये रहा उड़ीसा। जी हाँ दोस्तों, अ, मिशन इंद्रधनुष 2014 में चालू किया गया था। इसके तहत दो से, अ, दो से एक से दो साल तक के बच्चों की जो बच्चे रह जाते हैं और जो प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनको ये टीका देना जाना, टीका दिया जाना था। जो रह जाती हैं, वंचित रह जाती हैं, उसके लिए ये मिशन इंद्रधनुष चलाया गया था। इसके तहत उड़ीसा में ninety percent, ninety point four percent तक अचीव किया गया था। करंट उड़ीसा के बात करें सीएम है कौन? नवीन, नवीन पटनायक करंट सीएम है उड़ीसा के। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी 100 फीट लंबी और 30 फुट ऊंची प्रतिमा कहाँ बनाई जा रही है? तो ये बनाई जा रही है बोध गया, बिहार में। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं, राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण एनएफआरए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं अजय भूषण पांडे जी, अजय भूषण पांडे जी। बात करें एनएफआरए की, तो एनएफआरए को एक अक्टूबर, एक अक्टूबर 2018 में स्थापित किया गया था, स्थापना हुई थी इसकी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आईसीसी महिला ओडीआई विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बनी हैं? लेने वाली गेंदबाज कौन बनी हैं? तो ये बनी है झूलन गोस्वामी। झूलन गोस्वामी, इन्होंने आईसीसी महिला विश्व कप में सबसे ज्यादा वर्ल्ड विकेट टेकन किए हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारत के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र परियोजना को कहाँ शुरू किया जा गया है? तो ये शुरू किया गया है थूथुकुडी, तमिलनाडु में। थूथुकुडी, तमिलनाडु में।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं, खेल मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2022 के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, I S S F I S S F shooting विश्व कप 2022 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है भारत। भारत शीर्ष पर रहा है। I S S F का फुल फॉर्म की बात करें तो क्या है? International shooting international shooting sport federation, international shooting sport federation. तो इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन विश्व कप में 2022 में किसने सबसे ज़्यादा पदक हासिल किए हैं? भारत ने। तो भारत ने टोटल सेवन मेडल जीते हैं, सेवन मेडल जीते हैं, जिसमें से चार गोल्ड हैं, दो सिल्वर हैं और एक ब्रॉन्ज है। क्लियर। और ये विश्व कप हुआ कहाँ है? ये हुआ है मिस्र में, ये हुआ है मिस्र में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, किस राज्य सरकार ने महिलाओं को नौकरियां प्रदान करने के लिए महिला एट द रेट कार्यक्रम को शुरू किया है? तो ये शुरू किया है कर्नाटक गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारतीय रेलवे के पहले गति शक्ति कार्गो टर्मिनल को कहाँ शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है थापा नगर झारखंड में, थापा नगर झारखंड में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारत का पहला ड्रोन स्कूल कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया है ग्वालियर मध्य प्रदेश में। ग्वालियर मध्य प्रदेश में पहला ड्रोन स्कूल खोला गया है, first India's first drone school. Next बात कर लेते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है गांधीनगर गुजरात में, गांधीनगर गुजरात में। अगर गुजरात की बात करें तो गुजरात में हम एक गिर नेशनल पार्क को याद रख सकते हैं, गिर नेशनल या, गिर नेशनल पार्क को याद रख सकते हैं। यहीं पर ब्लैक बक नेशनल पार्क भी है, ब्लैक बक नेशनल पार्क भी है। और 26 लोकसभा लोकसभा सीट्स हैं और 17 राज्यसभा सीट्स हैं। हाल ही में अभी यहाँ आगामी लोकसभा चुनाव होने वाले हैं नवंबर के करीबन। थैंक यू दोस्तों। ये थी एट्थ मार्च से लेकर फोर्टीन मार्च तक की मार्च की weekly current affair, most important current affair, most important questions थे ये आठ मार्च से ओ आठ मार्च से लेके चौदह मार्च तक के। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और अगर आपको मेरा सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं। Thank you.